नमस्कार, मैं रंजीत आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम यूपी लेखपाल परीक्षा के लिए ग्रामीण परिवेश से 500 प्रश्नों की एक सीरीज करवा रहे हैं, जिसमें एक एक प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यूपी लेखपाल परीक्षा के लिए। और आज की वीडियो हम ग्रामीण परिवेश से 25 प्रश्न सम्मिलित कर रहे हैं जो लेखपाल परीक्षा के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो एक बार लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और वीडियो के अंत में हमें ज़रूर बताइएगा आपके 25 प्रश्नों में कितने प्रश्नों के जवाब सही गए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। उस सामाजिक स्थिति को क्या कहते हैं जिसमें व्यक्ति अपनी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में असमर्थ होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके हैं इस प्रकार हैं, ए गरीबी, बी बेरोजगारी, सी गरीबी रेखा, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, गरीबी। गरीबी में जो व्यक्ति है अपनी बुनियादी समस्याएं, व्यक्ति गरीबी में बुनियादी समस्याएं जैसे हम बात करें भोजन, वस्त्र, घर आदि की जो है पूर्ति करने में असमर्थ होता है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है, पर्यवेक्षी कृषक वह होता है जो ए भूस्वामी, बी भूमि की माप करता है, सी स्वयं भूमि पर काश्त करता है, डी श्रमिकों से काश्त करवाता है। तो इसका जो सही आंसर आपका वो हो जाएगा डी ऑप्शन, श्रमिकों से काश्त करवाता है, उसे हम बोलते हैं पर्यवेक्षी कृषक कहते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन भूमि सुधार उद्देश्यों में शामिल नहीं है? ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन आपके नीचे दिए हुए हैं, भूमि संबंध का नियोजन, जोतों के स्वामित्व का पूर्ण वितरण, और सी ऑप्शन आपका है जोतों का पुनर्गठन, और डी है उपरोक्त सभी। तो भूमि सुधार के उद्देश्यों में ये सभी ए बी सी सभी जो है ये आपके उद्देश्यों में शामिल होते हैं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राजस्व अधिकारी के तौर पर किसे शामिल किया जाता है? ए लेखपाल, बी कानूनगो, सी सहायक कलेक्टर और डी ये सभी। तो राजस्व अधिकारी के तौर पर ये सभी जो है कार्य करते हैं, लेखपाल हो चाहे कानूनगो हो चाहे सहायक कलेक्टर हो। तो उसका आंसर आपका हो जाएगा डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऐच्छिक चकबंदी। ऐच्छिक चकबंदी का प्रथम प्रयास सर्वप्रथम किस राज्य में किया गया था? तो ऑप्शन आपके हैं बिहार, पंजाब, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा अब वो हो जाएगा पंजाब। पंजाब प्रांत में 1921 में जो है इसका ये लागू की गई थी ऐच्छिक चकबंदी। ऐच्छिक चकबंदी में क्या होता है, जब कृषक अपनी स्वयं इच्छा के अनुसार जो है चकबंदी करवाना चाहता है तो हम उसे ऐच्छिक चकबंदी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, वो है खसरा में किसका उल्लेख नहीं किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खसरा में किसका उल्लेख नहीं किया जाता है? ए सिंचाई के स्रोत, बी खेतों का क्षेत्रफल, सी ऊर्जा के स्रोत, डी फसलों का विवरण। तो इसका जो सही आंसर है आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, ऊर्जा के स्रोत। खसरा में देखो सिंचाई के स्रोत भी जो है विवरण रहता है, खेतों का जो क्षेत्रफल है उसका भी जो है विवरण रहता है, फसलों का जो विवरण है वो भी इसमें जो है रहता है, ठीक है, ध्यान रखिए फसल का पूरा विवरण इसमें रहता है, लेकिन ऊर्जा का स्रोत है ये इसमें विवरण में नहीं रहता, तो इसका सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य भारत में एक बीघा कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? ये प्रश्न जो है लेखपाल में पूछा गया है, तो इसका ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा अब हो जाएगा ए ऑप्शन, जीरो दशमलव दो फाइव दो नाइन जो है आपका हेक्टेयर एक बीघा में, जैसा कि आपको पता है होता है। जैसे कुछ एक चीज़ और पूछी जाती है, जैसे एक एकड़ बराबर क्या होता है, तो वन पॉइंट सिक्स बीघा, आपको ये ध्यान रखिएगा। जैसे एक बीघा में कितना वर्ग गज होता है, तो आपका ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये वर्ग गज होता है। तो ये सारी चीज़ें प्रश्न जो है ध्यान रखिएगा, मापन से जो है प्रश्न परीक्षा में पूछा ही जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक बिस्वा का एक बीघा से क्या अनुपात होता है? तो ऑप्शन आपके हैं ए आधा, एक चौथाई, एक दसवां, एक बीसवां। तो इसका सही आंसर जैसे कि आपको पता होगा डी हो जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि एक बीघा बराबर एक बीघा में क्या होता है, बीस बिस्वा होता है, जैसा कि आपको पता है। तो इसका क्या हो जाएगा, एक बिस्वा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो इसके ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा 1975 में चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। और ये कहाँ पर है आपका, कानपुर में, उत्तर प्रदेश कानपुर में। अगला क्वेश्चन, निम्न में बकरी की प्रमुख नस्ल नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए भैंस, बकरी, ठीक है, गाय, इनकी जो नस्ल है उन्हें आप याद रखिएगा, ठीक है, इनसे प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इसका ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं, ए पश्मीना, कश्मीरी, जमुनापरी और साहिवाल। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा नस्ल नहीं है साहिवाल। और बाकी पश्मीना, कश्मीरी, जमुनापुरी ये सारी बकरी की फसल होती हैं। और जो आपकी साहिवाल जो, जो नस्ल होती है वो आप किसी होती है, ये, ये गाय की होती है, ठीक है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन आपका, राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया था? जैसा कि ये क्वेश्चन शायद मुझे पिछली वीडियो में और मैंने सम्मिलित किया है, इसमें भी है, तो इसके ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, 18 नवंबर 2004 को राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया। और पहले इसके जो अध्यक्ष थे, जैसा कि मैं आपको बता दूं, वो थे एम एस, एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ है? ऑप्शन आपके नीचे है हिसार, रोहतक, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद। तो इसका सही आंसर आपका है वो है हिसार, हरियाणा।
ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन आपके हैं लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, दिल्ली। तो इसका सही आंसर आपका है वो है वाराणसी। उत्तर प्रदेश में जो है राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रति व्यक्ति जोतों का आकार कितना हेक्टेयर है? तो ऑप्शन आपके नीचे दिए हुए हैं। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन 1.6 जो है बीघा, इतना जो है प्रति व्यक्ति भारत में, पूरे भारत की बात हो रही है, प्रति व्यक्ति जोत का आकार है, ठीक है, 1.6 हेक्टेयर। अगला क्वेश्चन है, भारत में जोतों के आकार का छोटा होने का मुख्य कारण क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सामाजिक, धार्मिक, पारिवारिक और सांस्कृतिक। तो जोत का जो आकार है उसका मुख्य कारण है वो है पारिवारिक। पारिवारिक ये कारण इसलिए है क्योंकि आपने देखा होगा पारिवारिक में जो विवाद होते हैं, विवाद की वजह से क्या है, भाई भाई में जो है ज़मीन का बंटवारा हो जाता है, तो जो भूखंड होता है ज़मीन का वो बंटवारे में बट जाता है, तो इस वजह से वहाँ जोत का आकार छोटा हो जाता है। तो इसका सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भैंस की प्रजाति नहीं है? ए मुर्रा, गद्दी, भदावरी, नीली और रावी। तो इसका जो सही आंसर आपका अब हो जाएगा बी गद्दी। देखिए मुर्रा, भदावरी, नीली, रावी ये सभी भैंस की प्रजाति हैं और गद्दी एक जनजाति है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है वो है भारत में सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, वनडे एग्जाम बहुत ज़्यादा प्रश्न ये पूछा जाता है। तो उसके ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं, करनाल, सोनपुर, मेरठ, इंदौर। तो इसका सही आंसर आपका वो हो जाएगा सोनपुर, बिहार, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन था चिकन का काम के लिए प्रसिद्ध है, चिकन का काम के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन आपके नीचे दिए हुए हैं गोरखपुर, अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? लखनऊ। उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है लखनऊ, वो चिकन के काम के लिए जो बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, चिकन के लिए। अगला क्वेश्चन आपका वो है पूर्वोत्तर भारत की प्रमुख जो खाद्यान्न फसल कौन सी है? पूर्वोत्तर भारत की प्रमुख खाद्यान्न कौन सी? चकबंदी लेखपाल में ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है 2008 में, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न काफी पुराना पूछा है। तो उसका ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं आलू, ज्वार, टमाटर, चावल। तो इसका सही आंसर आपका है वो हो जाएगा चावल। अगला प्रश्न है उत्तर प्रदेश में किस भाग में वार्षिक वर्षा सर्वाधिक होती है? ए पठारी क्षेत्र, मैदानी भूभाग, तराई का इलाका, बुंदेलखंड क्षेत्र। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा तराई का इलाका। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तराई का इलाका, तराई क्षेत्र जो है ऑप्शन मिल जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है टपका किस फसल का अंतिम चरण है? टपका, और ये पूछा गया है चकबंदी 2015 में प्रश्न, ठीक है। चकवा टपका किस फसल का अंतिम चरण होता है? तो इसका ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा आम। ये ऑप्शन is right right answer. अगला क्वेश्चन है, ये भी प्रश्न परीक्षा में जो है चकबंदी में ही पूछा गया है 2015 में, ध्यान रखिएगा।
निम्नलिखित में कौन सा वृक्षीय सब्जी है? बसेला, मेथी, करी पत्ती, करी पत्ता और डी पालक। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? करी पत्ता जो एक वृक्षीय सब्जी है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश मत्स्य निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर आपका वो हो जाएगा सी ऑप्शन, 1966 में जो है इसकी स्थापना की गई है। अगला क्वेश्चन है, चौबीसवां प्रश्न है जो इंपॉर्टेंट है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ऑप्शन आपके नीचे है, तो उसका सही आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में इसका जो है सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन है, यही प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है, एस जी एस वाई का पूरा नाम क्या है? तो ऑप्शन आप नीचे देख सकते हैं। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज स्वरोजगार योजना। और इसकी जो शुरुआत हुई थी 1 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है, तो हुई थी, ध्यान रखिएगा। इसका आपका ऑप्शन हो जाएगा सी इज राइट आंसर. उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।